हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं स्टडी विद अभी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वैदिक साहित्य। देखिए, UP B Ed का जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसमें जी के जी एस का जो एक पेपर, जो एक पार्ट होता है वो सभी के लिए कॉमन होता है, चाहे आप साइंस से भरें या फिर आर्ट से भरें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि वेद कितने हैं और उनके बारे में थोड़ी थोड़ी सी जानकारी लेंगे, फिर वेदांग और उपनिषद ये सब चीज़ों को हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए, हमारे जो वेद होते हैं वो चार वेद हैं, ठीक है। इसमें है पहला है ऋग्वेद, और यह सबसे प्राचीनतम वेद है जिसमें दस मंडल हैं तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, ठीक है। इसकी भाषा पद्यात्मक है, यानी पद्यात्मक का मतलब क्या होता है, जिसमें से गाया हुआ जो होता है उसको पद्यात्मक बोलते हैं, ठीक है, जिसको गाया जा सकता है। इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख है जो सूर्य से संबंधित देवी सावित्री को समर्पित है। तो कई बार इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि गायत्री गायत्री मंत्र आपका जो है वो किस वेद से लिया गया है, तो आप याद रखें कि ऋग्वेद से लिया गया है, ठीक है। इसमें दस मंडल और एक एक हज़ार अट्ठाईस सूक्ति हैं। आइए देखते हैं सामवेद। देखिए सामवेद क्या है, इसमें संकलित मंत्रों को यज्ञ के अवसर पर देवताओं की स्तुति के लिए किया जाता था। इसे भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है। तो यहाँ पे भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारतीय संगीत का मूल किस ग्रंथ को कहा जाता है, तो सामवेद को कहा जाता है, ठीक है। यजुर्वेद यह एकमात्र ऐसा वेद है जिसकी रचना पद्य तथा गद्य दोनों में की गई है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो ऋग्वेद था उसकी रचना किसमें थी, पद्य में, पद्यात्मक थी, ठीक है। यजुर्वेद की रचना जो थी क्या थी, वो गद्य गद्य और पद्य दोनों में थी, यानी यानी कि पद्य का मतलब मैंने आपको बताया जो गाया जाने वाला होता है, ठीक है, और गद्य का मतलब जो पढ़ा जाता है, गद्य से निबंध होता है, ठीक है। यह मूलतः कर्मकांड प्रधान ग्रंथ है, ठीक है। जितने भी कर्मकांड होते हैं हिंदू में, हिंदू रीति रिवाज में, वो यजुर्वेद में लिखे गए हैं, ठीक है। उसके बाद आता है सबसे लास्ट जो आपका है अथर्ववेद, ठीक है। इसमें ब्रह्म ज्ञान, औषधि प्रयोग, यानी कि जो आपके ये होम्योपैथिक होते हैं औषधि प्रयोग, ठीक है, रोग निवारण, तंत्र मंत्र, टोना टोटका आदि का वर्णन आपको अर्थ अथर्ववेद में मिलता है। तो ये हमारे चार वेद हो गए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और यथर सॉरी आपके ऋग्वेद है, उसके बाद सामवेद है, यजुर्वेद है, फिर अथर्ववेद है। क्रम जरूर याद रखिएगा। आइए चलते हैं, उसके बाद उपनिषद देख लेते हैं। देखिए ब्रह्म विषयक होने के कारण इसे ब्रह्म विद्या भी कहा जाता है। याद रखिएगा कि उपनिषद को ब्रह्म विद्या भी कहा जाता है। इसमें आत्मा, परमात्मा एवं संसार के संबंध में संदर्भ में प्रचलित दार्शनिक विचारों का संग्रह मिलता है। इसकी संख्या 108 है। याद रखिएगा कि उपनिषद की जो संख्या है वो 108 है। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडक उपनिषद से लिया गया है। कई बार पूछा जाता है कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो आप याद रखें मुंडक उपनिषद से लिया गया है। उपनिषद को ब्रह्म विद्या भी कहा जाता है और उनकी संख्या 108 है। आइए अब हम देखते हैं वेदांग कितने हैं। देखिए वेदांग के अर्थ समझने व सूक्तियों के सही उच्चारण के लिए वेदांग की रचना की गई, ठीक है। यानी कि वेदों को समझने के लिए और उनकी सूक्तियों को समझने के लिए वेदांग की रचना की गई है, ठीक है। इनकी संख्या छः है, याद रखिएगा। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद एवं ज्योतिष। आप ऐसे याद रख सकते हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, छः वेदांग होते हैं, ठीक। वेद चार होते हैं, वेदांग छः होते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं स्मृतियाँ। देखिए स्मृतियों को धर्मशास्त्र भी कहा जाता है। मनुस्मृति सबसे प्राचीन है, जिसकी रचना दो हज़ार वर्ष सॉरी दो सौ ईसा पूर्व से लेकर के सौ ईसा पूर्व ईस्वी के मध्य की गई है, ठीक है। यानी कि दो सौ ईस्वी पूर्व से सौ ईस्वी के मध्य की गई है। और पुराण, अब आते हैं पुराण देखते हैं। पुराण हैं कितने हैं, इसमें जो इनकी संख्या क्या है, अट्ठारह पुराण है, ठीक है। सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रमाणिक जो पुराण है वो मत्स्य पुराण है। इसमें विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख किया गया है। तो पुराण के बारे में महत्वपूर्ण क्या है कि पुराणों की संख्या कितनी है, पुराण अट्ठारह है। और सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण जो है वो मत्स्य पुराण है। इसमें भगवान विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों आपको मैंने इस वीडियो में बताया कि वेद कितने हैं, वेदांग कितने हैं और आपके जो पुराण है, उपनिषद हैं, इन सब के बारे में मैंने आपको बताया। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.